Hello friends, welcome to SSC crackers और इस चैनल पर फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग July 2022 से लेकर October 2022 तक के बेस्ट 200 Current Affairs को पढ़ने वाले हैं। ओके, तो ये आने वाला जो सीपीओ का एग्ज़ाम है, स्टेनो सीजीएल 2022 का जो एग्ज़ाम होगा, इन सभी के लिए ये समझिए एक तरह से रामबाण वीडियो है, क्योंकि यहाँ पर जो बेस्ट 200 एमसीक्यू क्वेश्चन है ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है ना। एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन जो है टारगेट किया जाता है। ओके, वो सभी क्वेश्चंस आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो एक तरह से आप समझिए आपका एक रिवीजन वीडियो भी ये रहने वाला है, क्योंकि Current Affairs अब तक जिसका भी सीपीओ स्टेनो का जो एग्जाम है उन लोगों ने तो पढ़ ही लिया होगा, तो एक तरह से आप रिवीजन की तरह भी इस वीडियो को ले सकते हैं और आप कमेंट करके ये बता सकते हैं कि आपका कितना स्कोर आया था। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन है कि which scheme has been extended by the union cabinet for another 3 months from October to December in 2022। तो कि कौन सा वो योजना है जो 2022 में अक्टूबर से दिसंबर तक और 3 महीने के लिए बढ़ा दिया गया है? तो ये है आपका प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना स्कीम। ओके, तो ये यहाँ पर राइट आंसर होगा option number D. Next question है, Chandigarh international airport has been renamed as. तो चंडीगढ़ अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? राइट आंसर क्या होगा? तो Shaheed Bhagat Singh international airport. Okay, तो चंडीगढ़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट है उसका नया नाम क्या है? Shaheed Bhagat Singh international airport. Next question है, वर्ल्ड हार्ट डे, विश्व हृदय दिवस कब मनाया जाता है? विश्व हृदय दिवस मनाया जाता है 29 सितंबर को। तो राइट आंसर क्या होगा? Option number A. Next है, who became the first female prime minister of Italy. तो इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन बनी है? तो पहली महिला की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा? जॉर्जियो मेलोनी जो है इनका नाम है, ये बनी है इटली की first female prime minister. Next question है, who was conferred the Dada Saheb Phalke award for the year 2020। अब ये देखिए एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सीजीएल में तो फिक्स है कि ये क्वेश्चन आएगा ही आएगा कि वर्ष 2020 के दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो आशा पारेख होगा यहाँ पर राइट आंसर, है ना। Asha Parekh will be your right answer. Next question है, when was Ayushman Bharat digital mission launch. तो आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन कब शुरू किया गया था? कब शुरू किया गया था ये मिशन को? आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन ये शुरू हुआ था 27 सितंबर को। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, 27 सितंबर 2001 को जो है ये 2021 को ये स्टार्ट किया गया था। नेक्स्ट है who has been appointed as the new prime minister of Saudi Arabia in 2022। तो सऊदी अरब के जो है नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इनका बहुत लंबा चौड़ा नाम है, Prince Mohammed bin Salman bin Abdul Aziz Al Saud जो है इनका नाम है। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं, Prince Mohammed bin Salman bin Abdul, आप याद रखें। या अगर ऑप्शन में कोई आपको सबसे लंबा नाम दिख जाए तो वही आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है, ठीक है। तो विश्व पर्यटन दिवस ये आपका 27 सितंबर को होता है। नेक्स्ट है Make in India has been completed how many years on 25 September. तो मेक इन इंडिया ने 25 सितंबर को कितने साल पूरे कर लिए हैं? तो कितना साल हो गया है मेक इन इंडिया का? तो टोटल 8 इयर्स हो चुका है मेक इन इंडिया का, 8 साल हो गया है इस बार 2022 में। तो राइट आंसर होगा 8 इयर्स। नेक्स्ट है who has been elected as the president of Hockey India. तो हॉकी इंडिया के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? किसे चुना गया है हॉकी इंडिया के अध्यक्ष के रूप में? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? दिलीप होगा यहाँ पर राइट आंसर, ठीक है। दिलीप तिर्की जो है इनका नाम है, ये बन गए हैं हॉकी इंडिया के अध्यक्ष। नेक्स्ट है which country won the South Asian Football Federation Women's Cup. तो साउथ एशियन फुटबॉल फेडरेशन के जो है किस टीम ने जीता है ये कप को, वुमेन्स कप को? तो ये जीता है आपको बांग्लादेश ने। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, यानी कि बांग्लादेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है when is World Alzheimer's Day celebrated. तो विश्व अल्जाइमर दिवस कब मनाया जाता है? कब मनाया जाता है ये? तो 21 सितंबर को मनाया जाता है वर्ल्ड अल्जाइमर्स डे। नेक्स्ट है who is the first Indian to win 4 medal at World Wrestling Championship. अब ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पहली भारतीय कौन है वो जिन्होंने 4 पदक जो है जीता है किसमें? तो विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में। तो राइट आंसर यहाँ क्या होगा? बजरंग पूनिया, ठीक है, बजरंग पूनिया यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है which state was declared as India's first clean Sujal. Okay, तो किस राज्य को भारत का पहला स्वच्छ सुजल घोषित किया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा अंडमान एंड निकोबार को, ठीक है। Which state या यूनियन टेरिटरी आप बोल सकते हैं इस तरीके से। तो राइट आंसर क्या होगा? अंडमान एंड निकोबार। नेक्स्ट है 76th chess grand master of India. तो 76th chess grand master कौन है? राइट आंसर होगा आपका प्रणव आनंद। ये जो है 76th chess grand master है। नेक्स्ट है आपका when is International Day for the protection of the ozone layer celebrated. तो ओजोन परत के संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है?
तो यहाँ पर राइट आंसर होगा 16 सितंबर को होता है ओजोन लेयर डे। नेक्स्ट है who won the SAFF under 17 championship title in the final in Colombo. तो कोलंबो में फाइनल में सैफ अंडर 17 चैंपियनशिप का खिताब किसने जीत लिया है? तो ये जीता है किसने? तो भारत ने ये जीत लिया है। ठीक है, सैफ अंडर 17 चैंपियनशिप टाइटल कहाँ पे हुआ था? कोलंबो में हुआ था। नेक्स्ट है who became the first Indian female wrestler to won 2 medal at the world championship. तो विश्व चैंपियनशिप में 2 पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान कौन बनी है? उनका क्या नाम है? उनका नाम है विनेश फोगाट। ठीक है, विनेश फोगाट इनका नाम है। ठीक है, ये फर्स्ट इंडियन फीमेल रेसलर है जिन्होंने 2 मेडल जीता है वर्ल्ड चैंपियनशिप में। नेक्स्ट है which country hosted the Shanghai Cooperation Organisation summit 2022। तो किस देश ने जो है शंघाई सहयोग संगठन शिखर सम्मेलन 2022 की मेजबानी की है? तो ये किया है उज्बेकिस्तान ने। ठीक है, याद रखना है, ये भी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, SCO इसको शॉर्ट में बोला जाता है, इसको किसने होस्ट किया है? तो उज्बेकिस्तान ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है according to the latest figure from the IMF which country is the fifth largest economy in the world. अगर हम बात करें IMF, ठीक है, के नवीनतम आंकड़ों के अनुसार कौन सा देश दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है? तो इसमें जो है अपना प्यारा भारत आया है। ठीक है, IMF की बात करें तो फिफ्थ लार्जेस्ट जो इकोनॉमी है वो भारत का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर कि where did the 6th edition of Japan India maritime exercise 2022 organised by the Indian Navy begin. ठीक है, तो जिमेक्स भी कहते हैं, जापान और इंडिया के बीच का ये मैरीटाइम एक्सरसाइज है। तो ये कहाँ पर हुआ है? तो बे ऑफ बंगाल में हुआ है। ओके, <clears throat> next question है who became the new king of the British immediately after the death of Queen Elizabeth II। तो आप जानते ही हैं कि क्वीन एलिजाबेथ का जो है मृत्यु हो चुका है, उसके बाद जो है न्यू किंग कौन बने हैं, इनका क्या नाम है? तो राइट आंसर क्या होगा? किंग चार्ल्स थर्ड जो है इनका नाम है, ये न्यू किंग है ब्रिटिश। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है who successfully completed 6 flight test of the quick reaction missile system surface to air. Okay, तो किसने सतह से हवा में तीव्रता प्रक्रिया मिसाइल प्रणाली के 6 उड़ान परीक्षण सफलतापूर्वक पूरे किए हैं? तो ये है DRDO and Indian Army. Next है New Delhi iconic Rajpath, the road from Rashtrapati Bhavan to gate India Gate was renamed as. तो नया नाम क्या पड़ा है? नई दिल्ली के जो प्रतिष्ठित राजपथ जो कि राष्ट्रीय भवन से इंडिया गेट तक की सड़क का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है?
कर्तव्य पथ। ठीक है, ये नया नाम क्या है? कर्तव्य पथ। नेक्स्ट है who wins Zurich Diamond League final 2022 in Switzerland. Okay, तो किसने जीत लिया है ये स्विट्जरलैंड में ज्यूरिख डायमंड लीग फाइनल 2022 किसने जीता है? तो नीरज चोपड़ा ने जीता है। ठीक है, नीरज चोपड़ा से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है वो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है अभी फिलहाल इस साल भी, क्योंकि इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, who became the winner in Asia Cup 2022। तो एशिया कप 2022 का विजेता कौन बना है? एशिया कप 2022 का विजेता बना है कौन? तो श्रीलंका ने जीत लिया है एशिया कप 2022 का टाइटल। नेक्स्ट है who has been appointed as the next high commissioner of India to Canada. ठीक है, तो कनाडा में भारत के अगले उच्चायुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो कौन है next high commissioner of India to Canada? तो इनका नाम है संजय कुमार वर्मा। नेक्स्ट है इंटरनेशनल लिटरेसी डे, ये कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस। तो ये आप जानते हैं ये मनाया जाता है 8 सितंबर को। ठीक है, इंटरनेशनल लिटरेसी डे कब होता है? 8 सितंबर को। नेक्स्ट है नेशनल टीचर्स डे कब होता है? फिर अंतर्राष्ट्रीय तो हो गया, अगर हम नेशनल की बात करें तो वो है आपका 5 सितंबर को होता है नेशनल टीचर्स डे। नेक्स्ट है new prime minister of Britain, Britain के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? इनका नाम क्या है? ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? ये ठीक है इंडिया ओरिजिन है, ये आपका इनका नाम है ऋषि सुनक इनका नाम है। ठीक है, ये अभी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन एकदम आएगा आपका कि ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं, तो ऋषि सुनक इनका नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2022 में भारत का रैंक क्या है? ओके, रैंक एंड इंडेक्सेस से तो क्वेश्चन आना ही है। तो भारत का रैंक क्या है ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2022 में? तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? 40। भारत का रैंक कितना है? 40 है। नेक्स्ट है former Congress leader Ghulam Nabi Azad has announced his new political party, what is the new name of the party? What is the name of the party? तो आप जानते हैं कि गुलाम नबी आज़ाद जो है ये कांग्रेस के बहुत ही वरिष्ठ नेता हैं। इन्होंने अपना नया पार्टी जो है अनाउंसमेंट कर दिया है, उस पार्टी का नाम क्या है? तो डेमोक्रेटिक आज़ाद पार्टी। ठीक है, डेमोक्रेटिक आज़ाद पार्टी नाम है। नेक्स्ट है which state government has announced to develop the world's largest jungle safari park. Okay, तो किस स्टेट गवर्नमेंट ने, किस राज्य सरकार ने जो है ये अनाउंस किया है दुनिया का सबसे बड़ा जंगल सफारी पार्क? तो राइट आंसर होगा हरियाणा। नेक्स्ट है who has become the first European women to command international space station. Okay, अंतरराष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन की कमान संभालने वाली पहली यूरोपीय महिला कौन बनी है? तो पहली कौन बनी है, इनका नाम क्या है? समांथा क्रेस्टोफोरेटी। ठीक है, समांथा क्रेस्टोफोरेटी इनका नाम है। नेक्स्ट है who has been appointed as the new attorney general of India. अब ये देखिए, ये एकदम मतलब कि मोस्ट में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भारत के नए अटॉर्नी जनरल जो है ये कौन है? तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? तो आर वेंकट रमनी जो है इनका नाम है। ऑप्शन नंबर 3 होगा यहाँ पर राइट आंसर। नेक्स्ट है आपका Ranipur tiger reserve has been approved by which state cabinet. तो रानीपुर टाइगर रिजर्व को किस राज्य कैबिनेट ने मंजूरी दी है? रानीपुर टाइगर रिजर्व को किस राज्य कैबिनेट ने मंजूरी दी है? तो राइट आंसर होगा उत्तर प्रदेश। ठीक है, नेक्स्ट है आपका who has been appointed as the next chief of defence staff in India. अब ये भी मतलब मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कौन अपॉइंटेड हुए हैं, कौन नियुक्त हुए हैं next chief of defence staff. तो राइट आंसर क्या होगा? अनिल चौहान इनका नाम है। ठीक है, क्या नाम है? अनिल चौहान। नेक्स्ट है आपका which state has recently won 8 award in the national tourism award. तो किस राज्य ने हाल ही में राष्ट्रीय पर्यटन पुरस्कार में 8 पुरस्कार जीता है? टोटल 8 पुरस्कार ये जीता है मध्य प्रदेश ने, मध्य प्रदेश ने। ठीक है, नेक्स्ट है 52nd Dada Saheb Phalke award, ठीक से जो है किसे सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर क्या होगा? आशा पारेख। ठीक है, ये तो एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है who will be honoured with the national Lata Mangeshkar award for 2020। तो 2020 के लिए राष्ट्रीय लता मंगेशकर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो यहां पर राइट आंसर क्या होगा? आनंद मिलिंद इनका नाम है। ठीक है, ये दो आदमी है, ठीक है, इनको ऑनर्ड किया गया है। तो राइट आंसर होगा आपका 40 का क्या होगा? ऑप्शन नंबर 3 हो जाएगा। और ये जो है शैलेंद्र सिंह जो है इनको 2019 के लिए मिला है। ओके, और 2020 के लिए जो है आपको आनंद मिलिंद को मिला है और कुमार सानू को जो है 2021 के लिए मिला है। तो ये तीनों इंपॉर्टेंट है, तीनों याद रखना है आपको। नेक्स्ट है global skill summit 2022 has been organised by FICCI in dash. Okay, तो फिक्की द्वारा जो है ग्लोबल स्किल समिट 2022 का आयोजन किया गया है, कहाँ पे किया गया है? तो न्यू दिल्ली में किया गया है, है ना, ये याद रखना है आपको, न्यू दिल्ली में किया गया है। ऑप्शन नंबर 2 होगा। ग्लोबल स्किल समिट 2022 ये ऑर्गेनाइज किया गया है फिक्की के द्वारा, कहाँ पे? न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट है आपका as per the IIFL Wealth Hurun India rich list 2022। अब इस लिस्ट में टॉप पोजीशन पे कौन है, ठीक है, शीर्ष स्थान पर कौन है? तो राइट आंसर होगा आपका गौतम अडानी, इनका नाम है, ठीक है, गौतम अडानी। नेक्स्ट है Chandigarh airport has been renamed after which freedom fighter. तो अभी हम लोगों ने देखा है कि चंडीगढ़ जो हवाई अड्डा है उसका नाम जो है बदल दिया गया है और यहाँ पर राइट आंसर होगा भगत सिंह, ठीक है। तो किस स्वतंत्रता सेनानी के नाम पर रखा गया है? तो ये भगत सिंह के। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि who has been appointed as the chairman and managing director of RailTel. तो रेलटेल के कौन बने हैं आपको, ठीक है, रेलटेल के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, उनका नाम है, राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? तो संजय कुमार इनका नाम है, ठीक है, संजय कुमार ये है chairman and managing director of RailTel. Next question है कि which Indian international airport has received the airport service quality award. ठीक है, तो किस भारतीय हवाई अड्डे को हवाई अड्डा सेवा गुणवत्ता पुरस्कार 2022 प्राप्त हुआ है? उस एयरपोर्ट का नाम है Cochin international airport. Okay, next है which state government will launch Mathrubhumi Yojana portal. Okay, तो हाल ही में कौन सी राज्य सरकार ने मातृभूमि योजना पोर्टल लॉन्च है की है? तो उत्तर प्रदेश, ठीक है, उत्तर प्रदेश होगा। कौन सा स्टेट गवर्नमेंट मातृभूमि योजना पोर्टल, ठीक है, लॉन्च किया है? तो उत्तर प्रदेश ने किया है। रवीना टंडन, ठीक है, Raveena Tandon has been appointed as wild life goodwill ambassador of. तो रवीना टंडन को वन्य जीव सद्भावना राजदूत नियुक्त किया गया है, कहाँ का? महाराष्ट्र का, ठीक है, राइट आंसर क्या होगा? महाराष्ट्र। नेक्स्ट है कि which country will hold the BRICS chairship in 2023। तो 2023 में ब्रिक्स की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? क्या होगा राइट आंसर? कौन सा देश करेगा? तो वो करेगा आपका साउथ अफ्रीका करने वाला है 2023 में ब्रिक्स की अध्यक्षता। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has been appointed as the director general of National Centre for Good Governance. Okay, तो किसे अपॉइंट किया गया, किसे नियुक्त किया गया है director general of National Centre for Good Governance? तो भारत लाल इनका नाम है, भारत लाल को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है India will host its maiden moto Grand Prix World Championship race 2023 at which city. तो भारत अपनी पहली मोटो ग्रैंड प्रिक्स 2023 में जो वर्ल्ड चैंपियनशिप रेस करने वाला है वो कौन सा शहर में होगा?
वो होगा आपका ग्रेटर नोएडा में। नेक्स्ट है which city has topped the global financial centre index in 2022। तो कौन सा सिटी टॉप पोजीशन पे है, शीर्ष स्थान पर है? वो शहर का नाम है न्यूयॉर्क। नेक्स्ट है आपका who has been honoured with the 2023 breakthrough prize in mathematics for multiple discoveries. चलिए, तो कई खोजों के लिए गणित में 2023 के निर्णायक पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? क्या होने वाला है यहाँ पर राइट आंसर है, किसे सम्मानित किया गया है? उनका नाम है आपका Daniel A Spielman. Okay, next है आपका सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास, है ना, सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास। पीएम मोदी के भाषणों पर एक पुस्तक किसके द्वारा लॉन्च की गई है? इस पर किताब भी लिख दिया गया है, किसके द्वारा लिखा गया है और किसने लॉन्च किया है? तो वेंकैया नायडू ने लॉन्च किया है इसको। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? वेंकैया नायडू, ये फॉर्मर जो एक्स वाइस प्रेसिडेंट थे, ठीक है। नेक्स्ट है कि who became first swimmer from North East India to come to cross the North Channel. Okay, तो उत्तर चैनल को पार करने वाले पूर्वोत्तर भारत के पहले तैराक कौन बने हैं? इनका नाम क्या है? इनका नाम क्या है? तो एल्विश अली हजारिका इनका नाम है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, who has been honoured with the prestigious Smita Patil memorial award. Okay, तो प्रतिष्ठित स्मिता पाटिल मेमोरियल अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? राइट आंसर क्या होगा? किसे सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर यहां पर आपका क्या होने वाला है? आलिया भट्ट को किया गया है, ठीक है, आलिया भट्ट। नेक्स्ट है आपका कि which country has defeated Nepal to clinch maiden SAFF women's championship title 2022। Okay, किस देश ने नेपाल को हराकर जो है पहला सैफ महिला चैंपियनशिप खिताब 2022 जीता है? उस कंट्री का नाम क्या है? तो बांग्लादेश है। नेक्स्ट है which country will host women's T20 Asia cup 2022। महिला T20 Asia cup 2022 की मेजबानी कौन सा देश करने वाला है? ठीक है, बांग्लादेश करेगा। नेक्स्ट है आपका which film has been announced as India's official entry to Oscar 2023। अगर हम बात करें ऑस्कर 2023 की, तो उसमें भारत की आधिकारिक प्रविष्टि के रूप में किस फिल्म की घोषणा की गई है, है ना? तो राइट आंसर क्या होगा? छीलो शो यहाँ पर राइट आंसर होने वाला है, ठीक है। ये ऑफिशियल एंट्री है ऑस्कर 2023 के लिए भारत की तरफ से। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका Linda Fruhvirtova has won Chennai Open 2022 title, she is from.
तो ये जो है चेन्नई वो ओपन 2022 टाइटल जीत लिया है, वह किस देश से हैं? ये है आपका क्रेच रिपब्लिक से। नेक्स्ट है राजू श्रीवास्तव। आप जानते हैं मशहूर कॉमेडियन राजू श्रीवास्तव, ठीक है, स्टैंड अप कॉमेडियन आप बोल सकते हैं राजू श्रीवास्तव। वो किस प्रोफेशन से थे? तो ये तो अभी हम आपको बता ही दिए, कॉमेडियन थे, वो उनकी मृत्यु हो गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, India and US coast guard has conducted a joint exercise अभ्यास 122 ऑफ the coast of, ठीक है, ये कहां पर हुआ है, आयोजित किया गया है? तो चेन्नई में। Astana has been announced as the new capital of which country? तो अस्ताना को किस देश की नई राजधानी घोषित किया गया है? अस्ताना। तो राइट आंसर क्या होगा? कजाकिस्तान होगा यहाँ पर राइट आंसर, ठीक है, कजाकिस्तान का नया जो कैपिटल है वो क्या है? अस्ताना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, Nanjarayan tank has been declared as a bird sanctuary of which state? ठीक है, तो किस राज्य की का जो है पक्षी अभयारण्य घोषित किया गया है नंजरायन को? तो राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? तमिलनाडु होगा। नेक्स्ट है, which football cup has won 131st edition of the Durand Cup? ठीक है, तो किस फुटबॉल क्लब ने डुरंड कप का 131वां संस्करण जीता है? तो ये जीता है आपका बेंगलुरु फुटबॉल कप ने। नेक्स्ट है आपका, who has become the first Indian to win 4 medal at World Wrestling Championship? तो विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में 4 पदक जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो इनका नाम है बजरंग पूनिया। नेक्स्ट है, which magazine has received the national Rajbhasha Kriti award? Okay, तो राष्ट्रीय राजभाषा कृति पुरस्कार किस पत्रिका को मिला है? किस पत्रिका को मिला है? तो राइट आंसर क्या होगा? विज्ञान प्रगति को मिला है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, Sumant Kathpalia has been reappointed as the MD and CEO of, ठीक है, सुमंत कथपालिया को एमडी और सीईओ के रूप में फिर से नियुक्त किया गया है किस बैंक का? तो राइट आंसर यहां पर क्या हो जाएगा? इंडस इंड बैंक के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है ग्लोबल क्रिप्टो एडॉप्शन इंडेक्स 2022, इसमें भारत का रैंक क्या है? इंडिया का रैंक है 4th। Okay, next है आपका Swati Piramal has been awarded the highest civilian honour of which country? Okay, तो स्वाति पिरामल को किस देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो फ्रांस के। नेक्स्ट है आपका who has become the youngest player to debut in the T20 World Cup. तो T20 world cup में डेब्यू करने वाले सबसे कम उम्र के खिलाड़ी कौन बने हैं? सबसे कम उम्र के खिलाड़ी उनका नाम है अयान खान। अब शाहरुख खान का बेटा मत समझ लीजिएगा आप, उनका नाम है आर्यन खान, यहाँ पे अयान खान। ओके, नेक्स्ट है आपका who has been appointed as the UNICEF goodwill ambassador. तो यूनिसेफ सद्भावना राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर क्या होगा? वेनेशा नाकाते, ठीक है, इनका नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which country will host the FIFA under 17 World Cup 2022। FIFA under 17 महिला विश्व कप 2022 की मेजबानी कौन सा देश करने वाला है? FIFA under 17 world cup 2022 इसका मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो भारत करने वाला है। ओके, अब यहाँ देख लीजिए फीफा का अपकमिंग जो इवेंट होने वाला है, जैसे कि फीफा वर्ल्ड कप 2022 ये होगा आपका कतर में, फीफा वर्ल्ड कप 2026 ये होगा कनाडा, मैक्सिको एंड यूएसए, तीनों देश को मिलाकर। FIFA under 20 women's world cup 2022 होने वाला है कोस्टारिका में। FIFA under 17 women's world cup होने वाला है भारत में, और FIFA 17 women's world cup 2023 होने वाला है ऑस्ट्रेलिया एंड न्यूजीलैंड में। तो ये आपको याद कर लेना है। नेक्स्ट है आपका Roger Federer announced retirement from tennis, he has won how many grand slam. तो रोजर फेडरर, इनका तो नाम आप सुने ही होंगे। तो रोजर फेडरर ने फाइनली जो है टेनिस से संन्यास ले लिया है, उन्होंने घोषणा कर दी है। उन्होंने जो है कितने ग्रैंड स्लैम जीते हैं अब तक? तो टोटल 20 ग्रैंड स्लैम जीते हैं। नेक्स्ट है who has written a new book Rajni के मंत्र। ठीक है, तो इस पुस्तक को किसने लिखी है, रजनी के मंत्र पुस्तक को? तो इनका नाम है पीसी बाल सुब्रमण्यम। ठीक है, पीसी बाल सुब्रमण्यम। नेक्स्ट है in football which country has clinched the SAFF under 17 championship title. Football में किस देश ने सैफ अंडर 17 चैंपियनशिप का खिताब जीता है? ये जीता है भारत ने। नेक्स्ट है India's first forest university to be established in. तो भारत का जो है ये पहला वन विश्वविद्यालय जो है स्थापित किया जाएगा, कहाँ पे किया जाएगा? तेलंगाना में किया जाएगा। ठीक है, फर्स्ट फॉरेस्ट यूनिवर्सिटी। नेक्स्ट है who has become the first Indian women wrestler to win 2 medal at the world championship. ठीक है, तो 2 पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान कौन है? विनेश फोगाट। नेक्स्ट है will power. ठीक है, इसके ऑथर कौन है? ठीक है, will power नामक एक नई पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? इनका नाम है इनका नाम है सोजार्ड मरीन, ठीक है, सोजार्ड मरीन इनका नाम है। नेक्स्ट है 6th edition of Japan India maritime exercise 2022 has been hosted in, कहाँ पे ये हुआ है? ठीक है, ये हुआ है बे ऑफ बंगाल में। नेक्स्ट है who has won the best actress award at the Emmy award 2022। तो एमी अवार्ड्स 2022 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार किसने जीता है? इनका नाम क्या है? इनका नाम है जेंडाया जो है इनका नाम है, ठीक है। नेक्स्ट है what is the theme of the Ayurveda day 2022। तो आयुर्वेद दिवस 2022 का विषय क्या था, थीम क्या था? यहाँ पर देखिए थीम क्या था आयुर्वेद डे का, तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका, हर दिन हर घर आयुर्वेद, ठीक है, हर दिन हर घर आयुर्वेद, ये था थीम। नेक्स्ट है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 2021 में भारत का क्या रैंक है? ठीक है, मानव विकास सूचकांक 2021 में भारत की रैंक क्या है? भारत की रैंक है 132। ओके, ये है भारत की रैंक। अब देखिए जो रिसेंट का जो इंडेक्स है उसमें हम लोग कुछ देखते हैं, जैसे कि हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 में भारत का रैंक है आपका 87, टॉप पोजीशन पे है जापान, ठीक है। Ookla speed test global index 2022, इसमें भारत का रैंक है 118, टॉप पोजीशन पे है नॉर्वे। अगर हम एक्सपर्ट इनसाइडर रैंकिंग फॉर 2022 की बात करें, इसमें भारत का रैंक है 36, टॉप पोजीशन पे है Mexico. Global gender gap report 2022 की बात करें, इसमें भारत की रैंक है 135, टॉप पोजीशन पे है आइसलैंड। अगर ग्लोबल लाइबिलिटी इंडेक्स 2022 की बात करें, इसमें भारत का जो पोजीशन है, न्यू दिल्ली का पोजीशन है 112, मुंबई का है 117 और टॉप पोजीशन पे है Vienna Austria. Global skill report की बात करें, इसमें भारत का रैंक 68 है, टॉप पोजीशन पे है स्विट्जरलैंड। वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स 2022 की बात करें, इसमें भारत का रैंक कितना है, 37 है, टॉप पे है डेनमार्क। ग्लोबल हंगर इंडेक्स की बात करें, इसमें भारत का रैंक है 101। इन्वायरमेंटल परफॉर्मेंस इंडेक्स 2022 की बात करें तो इसमें पोजीशन है भारत का 180 और टॉप पोजीशन पे डेनमार्क। तो ये जो इंडेक्स है ये आपको एक बार अच्छे से देख के जाना है। नेक्स्ट है Queen Elizabeth II of England passed away on 8 September 2022। ठीक है, तो आप जानते हैं कि इंग्लैंड की जो महारानी एलिजाबेथ है, एलिजाबेथ सेकेंड, उनका 8 सितंबर 2022 को निधन हो गया था। उनका जो शासनकाल था वो कितने साल चला? ठीक है, तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वो होगा 70 ईयर्स, ठीक है, 70 साल। नेक्स्ट है आपका new king of the United Kingdom. Okay, तो न्यू जो किंग है वो कौन बने हैं एलिजाबेथ के डेथ के बाद? उनका नाम है प्रिंस चार्ल्स थर्ड। नेक्स्ट है next chief of the United Nations human right. Okay, तो संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार के अगले प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया? अगर हम अगले प्रमुख की बात करें तो उनका नाम है वोल्कर टर्क, इनका नाम है वोल्कर तुर्क। ओके, नेक्स्ट है which state will host the hockey world cup 2023? Hockey विश्व कप 2023 की मेजबानी जो है वो कौन सा राज्य करने वाला है? ठीक है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? उड़ीसा होगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है आपका who has been appointed as the brand ambassador of T20 world cup for the blind. ठीक है, तो नेत्रहीन है, ठीक है, नेत्रहीनों के लिए T20 विश्व कप का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा युवराज सिंह हो जाएगा। ठीक है, अब पता नहीं अंधे लोग कैसे खेलेंगे, बट खेल लेंगे। नेक्स्ट है आपका the 91st general assembly of Interpol will take place in. तो इंटरपोल की 91st, ठीक है, महासभा का आयोजन होगा, कहाँ पे होगा? वियना में होगा। नेक्स्ट है who has won 2022 United States F1 Grand Prix title. तो 2022 United States Formula 1 Grand Prix जो है उसका खिताब किसने जीत लिया है? तो मैक्स वेरस्टैपन ने जीता है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका who has secured the main single title in 2022 Denmark Open. तो 2022 डेनमार्क ओपन में पुरुष एकल का खिताब किसने हासिल किया है? ये हासिल किया है किसने? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी यूकी इनका नाम है। ठीक है, इन्होंने जीत लिया है 2022 का Denmark Open main single title. Next है who has been appointed as the new US ambassador to India. अगर हम बात करें भारत के नए अमेरिकी राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, वो कौन है नए अमेरिकी राजदूत? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? Elizabeth Jones. Okay, Elizabeth Jones. Next है आपका Xi Jinping. Okay, Xi Jinping has been re elected as the president of China. ये वापस से चुने गए हैं। ठीक है, ठीक है, शी जिनपिंग जो है चीन के राष्ट्रपति के रूप में फिर से चुने गए हैं। उन्होंने पद ग्रहण किया है, कब किया था लास्ट? तो 2013 में जो ये प्रधानमंत्री बने थे, प्रेसिडेंट बने थे, वो अभी तक बने हुए हैं। ठीक है, नेक्स्ट है आपका फायर बोल्ट के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन है? फायर बोल्ट ने किसे जो है अपना नया ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? इनका नाम क्या है? इनका नाम है विजय देवरकोंडा इनका नाम है, जिनकी अभी हाल की मूवी सुपर फ्लॉप हुई थी। क्या था नाम था उसका गाना। नेक्स्ट है आपका which state was ranked first in the Pradhan Mantri Awas Yojana urban award 2022, sorry 2021। तो प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी पुरस्कार 2021 में किस राज्य को पहला स्थान दिया गया है? फर्स्ट पोजीशन कौन है, किसका है? उत्तर प्रदेश का है। नेक्स्ट है आपका India and US militaries have conducted a 3-day joint exercise Tiger Triumph in dash. ठीक है, ट्रायम्फ इन, तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? विशाखापट्टनम हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है आपका Sandeep Bakshi has been appointed as the MD and CEO of. तो संदीप बख्शी को एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है। कौन से बैंक का? आईसीआईसी बैंक का, संदीप बख्शी। नेक्स्ट है आपका Atul Kumar Goyal. Atul Kumar Goyal has been appointed as the president of dash. तो अतुल कुमार गोयल को किसके अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Indian bank association. Next है आपका what is the name of official mascot of the 2023 FIFA women's world cup. 2023 FIFA महिला विश्व कप के आधिकारिक शुभंकर का नाम क्या है, मैस्कोट क्या है? ठीक है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? तजुनी इसका नाम है। ठीक है, ये मैस्कोट है 2023 फीफा वुमेन्स वर्ल्ड कप का। नेक्स्ट है आपका कि ISRO is planning to launch Chandrayaan 3 in which year. तो इसरो जो है किस वर्ष चंद्रयान 3 लॉन्च करने की योजना बना रहा है? 2023 में लॉन्च करने की योजना बना रहा है। नेक्स्ट हो गया आपका कि what is the rank of India in the Freedom House Internet Freedom Index 2022। इसमें भारत का रैंक क्या है? Freedom House Internet Freedom Index 2022 में भारत का रैंक क्या है? भारत का रैंक है आपका 51st। ठीक है, 51 रैंक है भारत का। नेक्स्ट है आपका the fifth Khelo India Youth Game 2023 will be held in which state. Okay, तो पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 का आयोजन किस राज्य में किया जाएगा? उस राज्य का नाम क्या है? मध्य प्रदेश।
ओके, और देखिए यहाँ पर जो है आपका, यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि ये होने वाला है 8 डिफरेंट सिटीज़ में और उसका नाम है भोपाल, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर, उज्जैन, महेश्वर, ठीक है, मंडला और बालघाट। यहाँ पर होने वाला है ये 8 स्टेट्स में, 8 सिटीज़ में होगा आपका 5th Khelo India youth game. Next है आपका who has been named as the new defence secretary by the government of India. तो भारत सरकार द्वारा नए रक्षा सचिव के रूप में किसे नामित किया गया है? क्या होने वाला है यहाँ पर राइट आंसर? भारत सरकार द्वारा नए रक्षा सचिव के रूप में किसे नामित किया गया है? तो राइट आंसर क्या होगा? अरमाने गिरिधर। ओके, इनका नाम क्या है? अरमाने गिरिधर। नेक्स्ट है आपका कि which of the following country is hosting the global youth climate summit 2022। तो कौन सा जो देश है वैश्विक युवा जलवायु शिखर सम्मेलन 2022 की मेजबानी कर रहा है? उस देश का नाम है बांग्लादेश। नेक्स्ट है न्यू रेवेन्यू सेक्रेटरी किसे नियुक्त बनाया गया है, नियुक्त किया गया है? नए राजस्व सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इनका नाम है संजय मल्होत्रा। ठीक है, क्या नाम है? संजय मल्होत्रा। नेक्स्ट है name the author of the book a confused mind story. ठीक है, अ कंफ्यूज्ड माइंड स्टोरी पुस्तक के लेखक कौन है? इनका नाम है साहिल सेठ नाम है। क्या नाम है? साहिल सेठ। नेक्स्ट है who has been elected as the new Congress president, है ना। अब देखिए यहां पर बहुत दिनों के बाद जो है कोई नया चेहरा देखने को मिला है, है ना। तो कौन है कांग्रेस के नए अध्यक्ष? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? मल्लिका अर्जुन खड़गे इनका नाम है। नेक्स्ट है आपका किसे अपॉइंटेड किया गया है new controller general of accounts, कौन बने हैं? इनका नाम क्या है? इनका नाम है भारती दास। नेक्स्ट है आपका which cities Haleem beat all of them to bag the most popular GI award. तो किस शहर के हलीम ने इन सभी को हराकर मोस्ट पॉपुलर GI पुरस्कार जीता है? तो हैदराबाद हो जाएगा। Durgavati tiger reserve has become the new tiger reserve of. अब देखिए कुछ कुछ नए नए ऐड हुए हैं, तो उसमें एक है आपका नया टाइगर रिजर्व है दुर्गावती, ये है आपका कहाँ पे? मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट है who has been awarded the Sir Syed excellence award 2022 by the Aligarh Muslim University. ठीक है, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय द्वारा सर सैयद उत्कृष्टता पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? इनका नाम क्या है? इनका नाम है Barbara Metcalf. Okay, Barbara Metcalf.
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है वर्ल्ड ऑस्टियोपोरोसिस डे, ये जो है हर साल कब मनाया जाता है? विश्व ऑस्टियोपोरोसिस डे ये हर साल कब मनाया जाता है? तो 20 अक्टूबर को मनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका who has won Booker Prize 2022 for the Seven Moons of Maali Almeida, ठीक है। तो माली अल्मेडा के सात चंद्रमा के लिए बुकर पुरस्कार 2022 किसने जीता है? ये जीता है आपका किसने? तो शेहान करुणा तिलक ने जीता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका who is the winner of the men's Ballon d'Or D award 2022, ठीक है। तो किसने जीत लिया है पुरुषों में बैलन डी'ओर पुरस्कार 2022 का? ये जीता है आपका किसका, नया नाम है यहाँ पर करीम बेंजेमा, ठीक है, करीम बेंजेमा। नेक्स्ट है आपका what is the India's rank in the world in term of fish production 2022, तो भारत का क्या रैंक है? थर्ड रैंक है। नेक्स्ट है आपका कौन सा सिटी होस्ट करने वाला है जनरल असेंबली ऑफ इंटरपोल? ये करेगा आपका New Delhi. Ambedkar a life is biography of Bhim Rao Ramji Ambedkar written by, तो ये किसके द्वारा लिखा गया है? शशि थरूर के द्वारा। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 में भारत का रैंक क्या है? भारत का रैंक 107 है। 17 प्रवासी भारतीय दिवस, ठीक है, ये कहाँ पे होने वाला है? इंदौर में होगा। न्यू प्रेसिडेंट कौन है इराक के? इनका नाम क्या है? अब्दुल लतीफ़ रशीद नाम है इनका। Coal India Limited will set up an 1190, ठीक है, megawatt solar power plant in dash, कहाँ पर होने वाला है स्थापित? राजस्थान में होगा। तो देखिए 120 क्वेश्चंस मैंने आपको यहाँ पर इस वीडियो में करवाया है, बाकी जो है आप जो है इस पीडीएफ से पढ़ लेंगे। बैटरी लो हो गया है, कहीं स्विच ऑफ ना हो जाए तो इसको आप कर लेंगे। पीडीएफ का जो लिंक होगा वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया होगा, वहाँ से आप कर लेंगे। जल्दी जल्दी पहले मैं आपको जनवरी से लेकर अक्टूबर 2022 तक का Current Affairs ये सब कर दूँ, और इस में जो इतने भी क्वेश्चंस हैं वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट कंटेंट में, नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जो है ऑल the best.